सभी किसान वैपारी और आरती भाईयों को राम राम भाईयों फल वज सब्जियों के ताजा भाव की जानकारी के लिए आप हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी हर वीडियों की जानकारी आप तक भाईयों आज दिन है रविवार और तारिक 3 स्तंबर 2030 आज सुबह का मोसम साफ रहा गूगल वैदर रिपोर्ट के अनुसार कल भी मोसम साफ रहेगा आज रविवार को मंडी में फल वसब्जियों की आवक, विक्षरी और मंडी का महल कैसा रहा ये पूरी जानकारी आपके साथ साजा करेंगे फल वसब्जियों का भाव जानते है आड़ती भाईयों से और एग्री मंडी टीम अपना अनुभाव साजा करेगी इसके लिए वीडियो के आंद तक जरूर बने रहें और वीडियो को पूरा देखें आज शुरुआत करते हैं सब्जियों से और आर्टी भाई से जानते हैं सब्जियों का बाजार भाव बाव्र जी नमस्कार जी आज कर्नाल मंडी में सब्जियों का क्या कुछ बाजार भाव चलाय नाल में सब्जीयों का बाद 600 रुपे 500 रुपे टिमाड रहे हैं और 500 छे सो रुपे शर आंजी यह कहां का माला जी यह सोलन इंचल का सराएंगा इंचल का जी आ नहान सराएं और सर बैंगन का क्या कुछ रहा हैं देंगन आट रुपे नौ रुपे आठ नौ रुपे किलो आ की औरनी है ओसर अपने पास जी सब्सक्राइब यां लंपल बैंगनी डांता डसर पीर रुपे, और क्रेलाव 15 रुपें और बंद्रा र्फेकों ओसर और और सरे इसकेलाव ऽो मझाशनाफिन मंतर रहे हैं यहां और सर्थol ब्धृफ क का बाशय ने माजना मेनजदा पे य प्रावक आज जादा रही है। आज व भी मंदिये 20-22 रुप किलो भीगी है। ओर सर अपने पास देशी खीरा भी आए वाधा। आज देशी खीरा भीगाए 15 रुप किलो। देशी खीरा 15 अरुबे किलो लगबक सर सभी सब्जीयों का बाजार आज नीचे की तरफ देखने की मिल रहा है आज सब जाज मंदा है कुछ संदी है कुछ आवाग ज्यादा है आवग ज्यादा है जाद कम है संदे को सर अपने करणाल मंदी में माल की आवग कुछ ज्यादा पुल्षित्तर गरुंडा को छोटी मंडिया बंद रहती है इस कारण माज ज्यादा आता है अच्छा जो आज पास की छोटी मंडिया वाज बंद है बंद है तो उनका माल भी यहां करनाल मंदी में आ जाता है और लैसुन का कुछ बज़ा रहा है लैसुन का आज सी रुपे आज इमाद चलवाड़ा और को राइटी आई सर अपने पास आज मटर का बजार है सतर रुपे दे लेके नभी रुपे दाई मटर का बजार सतर से नभी रुपे दाई बहुत-बहुत मेरवांडी सर आपने सब्जे के बारे में विस्तार से जनकरी दी अज़ा अपना नाम नाम बता दी के बहुत-बहुत दन्यवास सर बहुत-बहुत दन्यवास सर अब उनका बाव जानते हैं जो इस प्रकार से है आलू आगरा 500 रुपे से 550 रुपे कट्टा आलू डायमंड 580 रुपे से 520 रुपे कट्टा आलू चिपसोना 750 रुपे से 800 रुपे कट्टा प्याज नासिक बढ़िया माल 26-27 रुपे किलो रहा है और प्याज लोकल 20-24 रुपे किलो रहा है सिमला मिर्च हिमाचल वाली 35-38 गिलो और सिमला मिर्च महाराष्टर वाली 40-42 गिलो रही बंद गोवी 15-20 गिलो हरी मिर्च 45-50 गिलो अचारी मिर्च का भाव आज 20-25 गिलो रहा धनिया भायो 70-80 गिलो विका है पालक का भाजार आज 20-25 गिलो हरा साग सरसो वाला 20-25 गिलो पोदिना 80-90 गिलो करेले का भाव 18-20 गिलो रहा पेठा साथ 8 गिलो भी का है निम्बू लोकल वाला 35-38 गिलो तोरी का भाव 20-25 गिलो रहा भिंडी 15-20 गिलो भी की है चली का भाजार आज 10-11 गिलो रहा है आरवी 26-28 गिलो भी की है मुली का भाव 10-15 गिलो रहा है मुली की आवक अन्य दिनों के मुकाबले मंडी में ज्यादा देखी गई फ्रांस बिन भाईयो 40-50 गिलो कच्चा केला 4-5 गिलो भी गाया है इसमें कुछ छोटा साइज सामिल है कच्री का भाजार 18-20 गिलो रहा है कच्चालो भाईयो 89 गिलो के भाव से करनाल मंडी में थोक भाव फलो का बाजार भाव आज क्या रहा ये जानते हैं आड़ती भाई से यह भी 600 गिलो रहा है और इसके लाव अपने पास अनार आया हुआ है अनार बेगा अजकल नाशी का माल ज्यादा है वह अनवर में और इसके लाव अपने पास अननास हाई हुई है अनरा इस पैंटीस रुबे किलो सर यह सर जूस वाली है पता है में यह सर नारीयल पानी का क्या बाजार चलाज़ ज्यार सो पचास रुड़ा ज्यार सो 50 रह बीस पीस प्टेकिंग ए सर और सर अपने पास केला आता है क्या किया कुछ बाजार रहा सर अगज़ जैसे तेवा करो के बाद कुछ बाताते हैं आर्टी वाई के थोड़ा माल में उठाओं कम रहता है गराकी कम रहती है है तो कैसे महौल है सर आप बहुत बहुत धन्यवाद सर आज आपने विस्तार से फ़लों के बारे में विस्तार से जानकारी साजा कि अमारे दर्शकों के साथ मेरा नाम कमल कुमार दृमिना रेजित कुमार जबार नंबर पांसे चैसी फ़ोन नंबर 989 5449 00 यो जो फल रहते हैं उनका भाव आज रहा है शेव हिमाचल वाला 30 रुपे से लेकर 90 रुपे किलो तक भी का है शेव गोल्डन 80-90 रुपे किलो अमरूद 15-45 रुपे किलो पपिता 35-40 रुपे किलो नारियल गिरी वाला 25-30 रुपे परतिपीश मंडि में माल की आवग तता गराकी ठीक रही। दो दिनों से हरी मर्च की आवग कुछ कम देखने को मिल रही है जिससे हरी मर्च में तेजी रही है। तमाटर प्याज और लैसुन में अभी ठहराओ बना हुआ है। बैंगन, मूली, खीराग, फूल गोबी की आवक ज्यादा होने से इनका भाव आज नीचे रहा भाईयो कुछ माल मंडी में परचून में बिखता है जिसका कारण उसका ज्यादा भाव या कम लागत का होना होता है उनके भाव आज इस प्रकार से रहे हैं आदरक 110 रुबे से 120 रुबे किलो, पीली गाजर 35 से 40 रुबे किलो, भीषा 80 से 90 रुबे किलो, मस्रूम का भाव 140 रुबे से 150 रुबे किलो, गवार फली 35 से 40 रुबे किलो, लाल पीली सिमला मिरच 200 रुबे से 220 रुबे किलो, ककोडा भाईयो 55 से 60 रुबे किलो, परवल का बा भाईयो ये था आज करनाल मंडी का ताजा बाजार भाव। अगर आपके मन में इस वीडियो से जुड़ा कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। भाईयो वीडियो को लाइक और सेर जरूर करें। धन्यवाद। किसान और वैपारी भाई फल वा सब्जियों के ताजा भाव की जानकारी के लिए आप हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को जरूर दबाएं। ताकि हमारी हर वीडियो की जानकारी सीधी आप तक पहुंच सके।